हुआ हुआ है नमस्कार स्वाथियो स्वागत्याप सब्सक्राइब फिर से हमारे नई योगा शिरिस के अंदर यह जो आसने इस रहनी का दस्वा आसने जो कि आज हम प्रैक्टिस करने जा योगा देन मनाते है असे के अंदर समय किया गया है तरह में स्टेंडिंग में रेकर करना है और अब को बहुत ही अच्छा काम है करने के लिए किसको करना है कौन कर सकता है को नहीं कर सकता है ताड़ासन करने से आपको क्या-क्या, शरीर में लाब होंगे, ताड़ासन कब करना चाहिए, यह सारी चीज़े आप जह हम डिटल में जानेंगे ताड़ासन, ताड यानि ताड का पेड, इस आशन को करते समय, आपके शरीर की स्थिति, ताड के पेड की तरह, उची और मजबूत हो जाती है अब अपने हाथों को कंधों तक उठाए, हथीलियों को सामने रखकर अपनी उंग्लियों को आबस में पकड़े, और फिर धीरे से कलाईयों को बाहर की तरफ मोड़े अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए, अपनी भुजाओं को कंधू की सीद में उठाते हुए, सर के उपर ले जाएं इस सवस्था में अपने शरीर को स्थिर करने के बाद अब धीरे धीरे अपनी एडियों को जमीन से उपर उठाएं और पंजों के बल खड़े हो जाएं अब बिना अपना संतुलन खोए, बिना पैरों को हिलाए, इस थिती में 10 से 15 सेकंड तक रहें, सामान ये रूप से सांस लें और छोड़ें, कुछ देर आराम से रहें, शुरुआत में संतुलन बनाना थोड़ा कठिन हो सकता है इसके लिए आप अपने सामने एक बिंदू पर अपनी आखें केंद्रित करें, इस आसन के नियमित अभ्यास से संतुलन बनाना सरल हो जाएगा ये आसन रीड से जुड़ी दंत्रिकाओं के संकुलन को ठीक करता है, शरीर की मुद्राओं यानी पॉस्चर को बहतर बनाता है, इससे जांग, घुटने और एडियां मजबूत होते हैं यदि आप, रिदय रोग, सरचकराना या पैरों में सूजी हुई नसों जिसे वैरिकोज वेन कहते हैं से पीडि थूँ तो ये आसन ना करें दस से पंद्र सेकंड तक इस मुद्रा में रहने के बाद, धीरे से अपनी सास छोड़ते हुए, अपनी एडि को वापस जमीन पर रखे, धीरे से उंग्लियों को खोले और अपने हाथों को नीचे लाकर वापस सीधे खड़े हो जाए इस आसन का नियमित अभ्यास, शारिरिक और मानसिक संतुलन विक्सित करता है इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें